आज से कोई बारा साल पहले ब्लोचिस्तान में हर एक लाख बच्चों की पैदाईश पे 776 माएं अपने जान देती तो ये सूरत इहाल एक बहुत बड़ा सवाल उठाती है ब्लोचिस्तान की माओं के लिए IDS P की University of Community Development ने इसको उठाया और एक तैकिकाना अमल के जरीए मालूम किया कि हम कैसे बचा सकते हैं माओं को और फिर फैसला किया कि हम माओं को बचाएंगे IDS P की University माओं को बचाएंगे उसके तहट विदिन 12 वियर्स इस टीम ने चार सो के खरीब Community Midwives को इंपावर किया, ट्रेंड किया, इस्टैबलिश किया, प्रोफेशनली इनको स्ट्रॉंग बनाया और वापिस इनकी Community के अंदर उनको पहुचाया, और अब तक यह Midwives जो है, इन्होंने 28,000 के करीब इन्होंने Safe Deliverys कराई है, माँ और बच्चों की, वोगर जुरूद जो है, हर पांच साल में कम से कम 2000 Community Midwives को ट्रेन होना है, अगर हमें बलुस्टान की माओं को बचाना है, और बच्चों को बिन मा का होने से बचाना है, IDSP ने प्लैन किया है, कि हर पांच साल में 2000 Community Midwives ट्रेन करेगी और उनको इस्टैब्लिश करेगी, बलुस्टान की गाउं देहातों, आईए हमें जॉइन करिए, हमारा साथ दीजिए, Community Midwives के ट्रेनिंग को ग्राम को सपोर्ट करिए, ताकि हम माओं को बचा सके, हम बलुस्टान के बच्चों को बिन मा का होने से बचा सके, याद रखिए, बिन मा के बच्चे एक कमजूर कौम बनाते हैं,